पचास के बाद इक्यावन नंबर, तीन सौ साठ और इक्यावन नंबर क्वेश्चन क्या है, तीन सौ साठ और चार सौ पचास का बड़ा गुणनखंड बताइए। बड़ा गुणनखंड का मतलब है एक ऐसी संख्या जो पूरा पूरा दोनों को काट दे, तो महत्तम निकालना है। सबसे बड़ा गुणनखंड तो महत्तम होता है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर पढ़े होंगे H C F, highest common factor, सबसे बड़ा गुणनफल। तो देखिए दोनों को कौन काटेगा, तो ऑप्शन क्या क्या है भाई, ऑप्शन से बना लीजिए ना। महत्तम तो बहुत पैंतालीस, दस और नौ। तो देखिए कौन ऐसी संख्या है जो सबसे बड़ा है, तो सबसे बड़ा इसमें नब्बे है। नब्बे देखिए तीन सौ साठ को भी काटेगा और चार सौ पचास को भी काटेगा, तो जो दोनों को काट देता है या सभी संख्या को काट दे वो महत्तम होता है। काट ये सब भी सकता है लेकिन नब्बे से छोटा है, इसीलिए सबसे बड़ा पूछा था, सबसे बड़ा कौन है इसमें, नब्बे। चलिए आगे बढ़ते हैं। <coughs> बावन, एक व्यक्ति ने एक व्यक्ति ने तीस प्रतिशत लाभ से एक वस्तु को तेरह सौ रुपया में बेचा। लाभ दिया हुआ है, कितना लाभ दिया हुआ है, तीस प्रतिशत, और विक्रय मूल्य भी दे दिया है कि कितना में बेचा गया है, तेरह सौ रुपया में बेचा गया, और आपसे क्रय मूल्य पूछा गया। बहुत आसान सवाल है। तो विक्रय मूल्य से क्रय मूल्य निकालना होता है तो रिलेशन उल्टा, यानी तेरह सौ गुने सौ बटा एक सौ तीस, लाभ हुआ तीस का, तो तेरह सौ से एक सौ तीस दस मरते कट जाएगा, बराबर एक हज़ार, एक हज़ार रुपया का वस्तु है, है ना। चलिए और दूसरा मेथड से बनाएगा, ये पहला मेथड। दूसरा मेथड मान लीजिए सौ प्रतिशत क्रय मूल्य, तो तीस प्रतिशत लाभ हुआ, तो यानी एक सौ तीस में बेचा गया होगा, बराबर रुपया में तेरह सौ में बेचा गया, तो काटेंगे तो एक प्रतिशत का वैल्यू दस आ जाएगा, तो सौ प्रतिशत क्रय मूल्य माने थे, सौ प्रतिशत का वैल्यू कितना, एक हज़ार। दोनों मेथड से आप बना सकते हैं सवाल को, जो आपको अच्छा लगता है। बहुत सारा मेथड होते हैं लाभ हानि बनाने के, लेकिन अभी set solution चल रहा है, ज़्यादा बताने लगेंगे तो वीडियो बहुत बड़ा हो जाता है। चलिए ग्राफ दिया हुआ है, कहता है तिरपन से पचपन तक ग्राफ है, तिरपन से पचपन तक ग्राफ दिया हुआ है। एक बार चार्ट चार छात्र S one, S two, S three, S four एवं भौतिकी रसायन में प्राप्तांक दर्शाता है। ठीक है, एस वन से लेकर के नीचे छात्र दिए हुए हैं। अब भौतिकी रसायन काला वाला जो ग्राफ है वो भौतिकी के लिए है, और जो भूरा वाला ग्राफ है थोड़ा थोड़ा बिंदु है हल्का धीमा वाला, वो रसायन का है, कहता है दर्शाया गया है। अब देखिए सभी छात्रों के रसायन शास्त्र और भौतिकी के कुल प्रतिशत अंकों का अनुपात कितना है। देखिए अंकों का अनुपात कितना है, सभी छात्रों के रसायन शास्त्र, तो सभी छात्र का रसायन जोड़ लीजिए, तो S one, S two, S three, S four, ये चार गो है बाबू। और देखिए पहले रसायन शास्त्र को जोड़िए, तो रसायन शास्त्र का एस वन है पचासी, देखिएगा ग्राफ कहाँ तक गया है पचासी, फिर रसायन का ही देखिए पचासी, फिर है एस टू का भी, और एस थ्री का है पचपन, और एस फोर का है अस्सी। ये हो गया रसायन का, क्या हो गया? रसायन का। तो कहता रसायन शास्त्र और भौतिकी के कुल प्रतिशत अंकों का अनुपात कितना है? तो कुल प्रतिशत अंकों का भौतिकी भी निकाल लीजिए, तो भौतिकी को सब जोड़िएगा, तो भौतिकी का मान जोड़िएगा, तो रसायन का हो गया, तो और ये भौतिकी जोड़िए, भौतिकी के कितना कितना है गौर कीजिए। भौतिकी के पहला नंबर में है पंचानवे, दूसरा नंबर में है पैंसठ, तीसरा नंबर में है पचहत्तर और चौथा नंबर में है पचहत्तर। तो सबको भौतिकी वाला जोड़ देंगे। तो कहता है प्रतिशत अंकों का अनुपात कितना है, देखना है कि कितना प्रतिशत रसायन शास्त्र जो है भौतिकी का कितना प्रतिशत है, ठीक है। यही काम करना है, सबको जोड़ दीजिएगा, इधर सबको जोड़ दीजिए, लिखिएगा जो आएगा रसायन का, पहले रसायन का लिख लीजिएगा और नीचे भौतिकी का दे दीजिएगा और गुने सौ कर दीजिएगा, निकल जाएगा प्रतिशत। रसायन का सब जोड़ के लिखना है, जितना भी आ जाए जोड़ देते हैं, पाँच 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 और पंद्रह हाथ में एक, आठ का सोलह, सोलह चौबीस, चौबीस और एक पच्चीस और पाँच तीस, तीन सौ पाँच हो गया। अब भौतिकी का जोड़िएगा तो पाँच दस पंद्रह बीस के शून्य हाथ में दो, सतकान चौदह, चौदह और दस, चौदह दस कितना, बाकी एक जोड़ दिए, चौदह और दस चौबीस, एक पच्चीस, पच्चीस छः इकतीस, तीन सौ दस हो गया। तो देखिए कहता है रसायन का तीन सौ पाँच है, तीन सौ दस गुने सौ निकल जाएगा किसका, रसायन का। ये पहला का आंसर हो जाएगा। सवाल में यही पूछा है कुल कितने अंकों का अनुपात कितना है, प्रतिशत में बताना है। तो रसायन बटा भौतिकी गुने सौ, बहुत आसान सवाल था। तीसरा एक चौवन नंबर क्वेश्चन मिटा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर चौवन क्या कहता है सो देखिए, छात्र एस टू तथा एस फोर से दोनों विषयों में प्राप्त कुल अंकों का अनुपात कितना है। तो एस टू में देखिए कितना है, छात्र एस टू तथा एस टू दोनों विषयों में प्राप्त अंकों का कुल अंकों का अनुपात कितना है। देखिए दोनों विषय में पूछा है तो एस टू में दोनों विषय देखिए, एस टू में रसायन और भौतिकी फिजिक्स, तो आप देखिए एस टू का पैंसठ और पचासी है दोनों विषय में, और एस फोर का दोनों विषय में कितना है, पचहत्तर और अस्सी है, दोनों विषय में बोल रहा है, इसीलिए दोनों को ले रहे हैं, रसायन और फिजिक्स दोनों को। तो देखिए पाँच पाँच दस के जीरो हाथ में एक, आठ छः चौदह एक पंद्रह डेढ़ सौ, अनुपात बताना है तो हो गया इधर पाँच और आठ सात पंद्रह एक सौ पचपन, तीस पचे डेढ़ सौ और तीन पचे पंद्रह एक, तीन पचे पंद्रह अति पचास का से पचास दिया, पाँच का से पाँच तिया पंद्रह, तीस मरते कट गया, अब पाँच तिया पंद्रह इकतीस मरते, तीस अनुपात इकतीस कौन ऑप्शन में है? सी नंबर में, या तीस बटा इकतीस। अनुपात पूछा था तो अनुपात में लिखिए, नहीं तो अनुपात का मतलब तीस बटा कितना होता है इकतीस, तो ये भी आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर हो गया चौवन। क्वेश्चन नंबर पचपन क्या कहता है, छात्र एस वन एस थ्री का एस वन से भौतिकी में प्राप्त अंकों का अनुपात कितना था? एस थ्री का, अब भौतिकी में चाहिए भाई, तो देखिए भौतिकी का काला वाला ग्राफ है, एस थ्री का, एस थ्री का पचहत्तर है, एस थ्री का क्वेश्चन नंबर कितना है पचपन। देखिए एस थ्री का मान जो है भौतिकी में पचास पचहत्तर है भौतिकी में एस थ्री का, और <coughs> एस वन का कितना है भौतिकी में पंचानवे, तो इनका अनुपात बताना है पच्चीस अथी पाँच से पंद्रह पच्चे पचहत्तर और उन्नीस पच्चे पंचानवे, पंद्रह अनुपात पंचानवे या उन्नीस या पंद्रह बटा उन्नीस, तो इसके क्या हो जाएंगे आंसर। चलिए ठीक है, यहाँ तक क्लियर, बहुत आसान सवाल था, मुश्किल नहीं था, पचपन तक क्लियर हो गया। देखिए क्वेश्चन नंबर छप्पन, क्वेश्चन नंबर छप्पन क्या है, नौ औरत एक काम को पचास दिन में करती है। नौ औरत कितना दिन में करती है? पचास दिन में। यदि छः औरत और बढ़ा दिया जाए तो पहले नौ औरत थी, छः औरत और बढ़ा दीजिएगा तो नौ छः कितना हो जाएगा? पंद्रह औरत। पंद्रह औरत उस काम को कितने दिन में पूरा करेगी? मान लेते हैं एक दिन में पूरा करेगी। नौ औरत काम को पचास दिन में करती थी, यहाँ पर एम वन डी वन पर ही बना हुआ है, इस बात का ध्यान दीजिए, M one D one M two D two पर, एम टू डी टू पर बना हुआ है। पहला आदमी दिन, पहला आदमी, दूसरा आदमी दिन। तो नौ औरत काम को पचास दिन में, तो पंद्रह औरत काम को कितना दिन में? पंद्रह औरत का मतलब बोला था छः औरत बढ़ जाती है, तो नौ छः पंद्रह की है। चलिए तीन तिया नौ और तीन पचे कितना पंद्रह, पाँच दहे के पचास, दस तिया कितना तीस, एक्स का वैल्यू कितना है तीस, तीस दिन में काम समाप्त हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए क्लियर है। संतावन, दो हज़ार पंद्रह के अंतर्राष्ट्रीय टेनिस फेडरेशन द्वारा घोषित महिला डबल्स विश्व चैंपियन कौन रही है? तो 2015 के करंट अफेयर्स का सवाल है। उस समय मार्टिना मार्टिना हिंगिस और सानिया मिर्जा दोनों जो है फेडरेशन महिला वर्ल्ड कप चैंपियन जीती थी। चलिए आ जाते हैं, आगे बढ़ते हैं। महिला डबल्स कप जीती थी। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर अंठावन को देखते हैं। अंठावन है B O B I O S का पूरा नाम क्या है? तो basic input output system, basic input output system. तो अंठावन का आंसर क्या हो जाएगा? बी। <clears throat> उनसठ नंबर, भारत की सबसे लंबी सीमा किस देश के साथ है? तो भारत की सबसे लंबी सीमा जो है वो बांग्लादेश के साथ है। बांग्लादेश भारत के साथ सबसे लंबी सीमा बनाता है। क्वेश्चन नंबर साठ, रूसी सुखोई, सुखोई विमान जो है रूस का है, तो रूसी सुखोई ट्वेंटी एस ट्वेंटी जिसको एस यू ट्वेंटी भी कहते हैं, विमान को नवंबर 2015 में किसके द्वारा मार गिराया गया था? तो तुर्की के द्वारा। तुर्की जो है उस सुखोई दो चौबीस को मार गिराया था।
उसकी सीमा में प्रवेश कर गया था, इसके कारण गिरा दिया था। क्वेश्चन नंबर इकसठ, किसी एक नगर में कितना किराना खरीदने के लिए एकमात्र एसटी बाजार ही विकल्प है। खरीदने हेतु स्वस्थ स्थल वह होता है जहां की विशेषता स्पर्धा होती है, ना कि एकाधिकार। दिए गए विवरणों में से कौन सा सही निष्कर्ष प्राप्त होता है? देखिए <clears throat> यहाँ पर सवाल में एक बात बोला है कि किसी एक नगर में किराना खरीदने के लिए एकमात्र एसटी बाजार ही विकल्प है। एसटी एक बाजार है जो विकल्प कहता है, वही मात्र विकल्प है। खरीदने हेतु स्वस्थ स्थल वह होता है जहाँ की विशेषता स्पर्धा वाली होती है, यानी जहाँ मार्केट में बहुत मतलब दुकानदार में आपस में होड़ मचा हुआ है कि ये सामान हम बेचे, ये सामान हम बेचे, तो कहता है वहाँ ज़्यादा बढ़िया सामान मिल सकता है, क्योंकि वहाँ सामान में क्या है, होड़ मचा हुआ है, तो कोई भी सामान बेहतर बनाएगा तभी बिकेगा। खरीदने हेतु स्थल वह होता है जहाँ की विशेषता स्पर्धा होती है, ना कि एकाधिकार। एकाधिकार का मतलब है पूरा मान लिया जाए मार्केट में एक ही दुकान है तो सबका मजबूरी है बेचारा को एक ही दुकान से लेना पड़ेगा, लेकिन अगर मार्केट में सौ दुकान है तो कोई किसी का और के यहाँ से लेगा जिसके यहाँ अच्छा सामान मिलेगा, तो वैसे में क्या होगा, कंपटीशन बढ़ जाएगा। कहता दिए गए विकल्प विकरणों में से कौन सा सही निष्कर्ष प्राप्त होता है? पहला, एसटी बाजार एक पारिवारिक मिल्कियत का व्यवसाय है, ऐसा नहीं है। एसटी बाजार एक सुपर मार्केट होगा होता है, ऐसा नहीं है, हम कह नहीं कह सकते हैं। एसटी बाजार का नगर में एकाधिकार है, एसटी बाजार को नगर के एकाधिक अधिकार लोग पसंद करते हैं। देखिए यहाँ पर वही चीज़ है, एसटी विका यहाँ पर बोला था ना, एसटी बाजार ही विकल्प है, यानी एक ही विकल्प है। एक ही विकल्प होने का मतलब है उस दुकानदार का मार्केट में एकाधिकार है, वह दुकानदार का मार्केट में बोलबाला चलता है। तो आंसर इसका क्या होगा, एसटी बाजार में नगर में एकाधिकार है। किस बाजार का, एसटी बाजार का। चलिए आ जाते हैं, अगला क्वेश्चन है बासठ। एक गतिशील वस्तु, यानी गतिशील वस्तु का मतलब हुआ जो वस्तु गति में रहता है, गतिशील वस्तु अनिवार्य रूप से प्राप्त करती है। तो गतिशील वस्तु गतिज ऊर्जा प्राप्त करती है और जो अस्थिर वस्तु होती है वो स्थितिज ऊर्जा प्राप्त करती है। तो यहाँ क्या आंसर जाएगा, गतिज ऊर्जा। चलिए क्वेश्चन नंबर तिरसठ पर आ जाइए। क्वेश्चन नंबर तिरसठ क्या कहता है, यदि किसी वर्ग के विकर्ण की लंबाई, विकर्ण ये वर्ग है और इसके विकर्ण ये होता है, ये कोना से ये कोना, तो कहता है यदि किसी वर्ग के विकर्ण की लंबाई तेरह रूट दो है तो कहता है उसका क्षेत्रफल बताइए। वर्ग का क्या बताइए, क्षेत्रफल बताइए। तो वर्ग का क्षेत्रफल बराबर होता है भुजा स्क्वायर। अब भुजा मेरे पास दिया हुआ नहीं है, तो नहीं भुजा दिया हुआ है तो भुजा निकालेंगे। तो देखिए यहाँ दिया हुआ क्या है, विकर्ण। सवाल में आपका वर्ग का विकर्ण दे दिया था, वर्ग का विकर्ण दिया है तेरह रूट दो। तो वर्ग का विकर्ण का फॉर्मूला होता है रूट टू इंटू भुजा बराबर तेरह रूट दो दिया हुआ, तो रूट टू से रूट टू कैंसिल, यानी भुजा का मान कितना, तेरह। तो क्षेत्रफल में भुजा का मान निकालना है, तेरह का स्क्वायर कर देंगे, तेरह का स्क्वायर कितना, एक सौ उनहत्तर। क्षेत्रफल निकल गया एक सौ उनहत्तर। चलिए क्वेश्चन नंबर आ जाइए चौसठ पर, मिटा देते हैं।
देखिए क्वेश्चन नंबर चौंसठ क्या कहता है, विक्रम और विवेक एक कार्य को 50 दिन में पूरा कर सकते हैं, दोनों ने 20 दिन तक मिलकर काम किया, फिर काम को छोड़ दिया, बताइए उनके द्वारा कितना किया गया कार्य कितना हो गया। देखिए क्वेश्चन नंबर कितना है, चौंसठ। <clears throat> विक्रम और विवेक, विक्रम प्लस विवेक, विक्रम प्लस विवेक एक कार्य को 50 दिन में पूरा कर सकते हैं। विक्रम और विवेक दोनों को लगा दीजिएगा तो काम कितना दिन में होगा, 50 दिन में पूरा हो जाएगा काम, ठीक है। तो कहता है दोनों ने 20 दिन तक मिलकर काम किया, तो सोचिए कि अगर मान लिया जाए दोनों 50 दिन में काम करते हैं, मान लेते हैं, तो अगर 20 दिन काम किए होंगे तो 30 दिन का काम और बच गया होगा कि नहीं बताइए आप। 30 दिन का काम और बच गया होगा, क्योंकि 20 दिन तो काम हो गया, 50 दिन में काम कर सकते थे, लेकिन दोनों ने 20 दिन तक मिलकर काम किया, फिर काम को छोड़ दिया, तो काम अभी भी कितना बचा हुआ है, 30 दिन का काम बचा हुआ है। कहता है काम छोड़ दिया, उनके द्वारा किया गया कार्य कितना है, तो उनके द्वारा जो काम किया गया है वो बीसे काम किया गया है, कितना काम में, 50 काम में से, क्योंकि 50 दिन मान लेते हैं 50 दिन में 50 काम कर पाते, ठीक है, तो अब 20 दिन काम किए तो 20 काम कर दिए होंगे 20 दिन में, तो अभी भी 30 दिन में 30 काम करने के लिए बाकी है उनके पास, अभी भी उसको 30 काम करना है 50 काम में, मान लेते हैं। देखिए सवाल को बहुत अच्छे ढंग से समझिए, बहुत आसान सवाल है। विक्रम और विवेक कार्य को 50 दिन में पूरा कर सकते हैं, मान लिया 50 दिन में काम कर सकते थे, और मान लेते हैं 50 काम है, ठीक है, तो अब कहता है 20 दिन काम किए, तो जब 50 दिन में 50 काम कर रहे हैं तो 20 दिन में 20 काम करेंगे कि नहीं कम काम करेंगे, तो अभी भी 30 दिन का काम बचा हुआ है, इसका मतलब 30 काम अभी बचा हुआ है। कहता है बताइए उनके द्वारा किया गया कार्य कितना भाग हुआ है, तो 20 काम कर लिए हैं, कितना काम में, 50 काम में से, यानी दो बटा पाँच काम कर लिया गया है, बाकी काम अभी भी बचल है, तीन बटा पाँच काम अभी भी क्या है बचा हुआ है, तो इसका आंसर दो बटा पाँच हो जाएगा। पैंसठ नंबर है, उस विकल्प का चयन करो जो दिए गए जोड़े जैसे संबंध को दर्शाता है। यौन फैब्रिक, यार्न जो है, यार्न एक प्रकार का फैब्रिक है। फैब्रिक मतलब आप जैसे एक प्रकार का रुआ के जैसा होता है फैब्रिक, इसको यूज करते हैं, ठीक है। तो फैब्रिक का यार्न कहता है तो कहता है, या फिर कहिए यार्न से फैब्रिक का निर्माण होता है, तो जड़ से पेड़ का निर्माण होता है, हृदय से शरीर बनता है, धातु से तलवार, या तलवार धातु का बना होता है, या फिर कहिए यार्न फैब्रिक से बनता है, तो तलवार किससे बनता है, धातु से। आंसर सी इसका ज़्यादा सटीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर कितना आ जाइए, छियासठ। क्वेश्चन नंबर छियासठ क्या है, आंकड़ों का परिसर ज्ञात कीजिए है, तेरह कितना, ग्यारह तेरह, ग्यारह तेरह, नौ सात नौ सत्रह तेरह उन्नीस दस ग्यारह, यही नहीं दिया हुआ। तो आपसे पूछ दिया आंकड़ों का परिसर ज्ञात कीजिए। परिसर होता है महत्तम मान माइनस न्यूनतम मान, परिसर पूछा है तो परिसर का मान होता है महत्तम मान माइनस न्यूनतम मान, तो महत्तम मान इसमें सबसे बड़ा कौन है? उन्नीस। और सबसे छोटा कौन है इसमें देखिए नौ, उन्नीस में से नौ चल गया, बचा दस। बहुत आसान सवाल है, परिसर होता है बस यही रेंज जिसको बोलते हैं, महत्तम मान माइनस न्यूनतम मान। अगला आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सड़सठ। क्वेश्चन नंबर सड़सठ क्या बोलता है? एक एक विकल्प का चयन करें जो दिए गए जोड़े जैसे संबंध को दर्शाता है। बाघ अनुपात शावक, देखिए शावक बोलते हैं शेर के बच्चा को, तो बाघ और शेर एक प्रजाति के ही मान के चलिए, दोनों तो मांसाहारी ही हैं, तो बाघ शेर के बच्चा को शावक बोलते हैं, ठीक है। तो बाघ का शेर से संबंध शावक का बना हुआ है, यानी बाघ के बच्चा को तो बाघ ही बोलते हैं, शावक बोलते हैं शेर के बच्चा को। अब यहाँ पर ऑप्शन पर देखेंगे सवाल की कैसे ऑप्शन से बन सकता है। देखिए आपका ऑप्शन क्या है, हाथी बछड़ा। देखिए हाथी शाकाहारी है जो घास उस खाता है, घास टहनी वगैरह खाता है। अब बछड़ा बना हुआ है, बछड़ा, तो बछड़ा जो है वो गाय का बच्चा है। तो जैसे यहाँ शेर का बच्चा था तो बाघ शेर एक दोनों मांसाहारी है, तो उसका बच्चा शावक हो गया शाकाहारी। अब देखिए हाथी जो शाकाहारी है तो गाय भी शाकाहारी है और इसका बच्चा बछड़ा कहलाता है, वो भी क्या होता है, शाकाहारी। तो ज़्यादा आंसर ये लग रहा है। कुत्ता शावक, कुत्ता जो है वो शाकाहारी मांसाहारी दोनों होता है, और शावक जो है वो शाकाहारी होता, मांसाहारी होता है, शाकाहारी नहीं होता है। तो ये तो नहीं बन रहा है। तेंदुआ बिल्ली का बच्चा, तेंदुआ मांसाहारी है, बिल्ली का बच्चा नहीं बन रहा है, बिल्ली का बच्चा दोनों खा सकता है। घोड़ा हिरन का बच्चा, घोड़ा जो है अनाज वगैरह खाता है, हिरन का बच्चा सिर्फ शाकाहारी है। तो देखिए सबसे जो ज़्यादा सटीक है इस ऑप्शन में हाथी गाय का बच्चा कौन, बछड़ा, क्योंकि दोनों यहाँ पर शाकाहारी, तीसरा भी शाकाहारी, दोनों यहाँ मांसाहारी, तीसरा भी मांसाहारी। तो यहाँ पर आंसर सबसे ज़्यादा सटीक हाथी का हाथी के साथ बछड़ा का संबंध बन रहा है। देखिए कभी उठ पटांग रीजनिंग पूछ देता है रेलवे ntpc, तो थोड़ा सा धैर्य रखना है सवाल में, वो पूछने का भी उसका कुछ ना कुछ मतलब है। क्वेश्चन नंबर अड़सठ को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर अड़सठ क्या कहता है, श्रेणी दिया हुआ उसमें जो खाली स्थान उसको ज्ञात करना है। श्रेणी है तीन चार छः आठ बारह, यहाँ पर वाट लिखा हुआ है अठारह, और वाट के स्थान पर जो यहाँ पर वाट लिखा है उसके स्थान पर क्या आएगा मालूम करना है। तो देखिए बाबू, अगर हम चार लाना चाहेंगे तो तीन दूनी छः, छः में से दो जाएगा तो कितना आ जाएगा चार। और देखिए यहाँ पर चार दूनी आठ, दो से गुना करके दो कम कर देंगे। देखिए तीन में दो से गुना किए तो छः हो गया, छः में दो कम कर दिए चार हो गया, चार में दो से गुना किए दो कम कर दिए छः हो गया, चार दूनी आठ में से दो गया छः। अब देखिए यहाँ पर ये सीरीज यहाँ पर आ जाइए, छः में दो से गुना करेंगे तो छः दूनी बारह, बारह में से चार कम कर दिए तो आठ हो गया।
अब देखिए बारह, अगर यहाँ पर चार दूनी आठ, ये छः दूनी जैसे लगाए, छः दूनी बारह में से चार गया तो आठ हो गया, तो अब ये आठ दूनी सोलह लगाते हैं, आठ दूनी सोलह में से चार गया तो सोलह में से चार गया तो कितना, बारह, तो यहाँ तो सीरीज हो गया। अब देखिए यहाँ पर बारह दूनी चौबीस लगाएंगे, दो से गुना, देखिए सब में दो से गुना किए गए हैं, याद रखिए सब में दो से क्या किए, गुना किए, तो बारह दूनी चौबीस, चौबीस में कितना कम करें यहाँ पर कि वही सीरीज, देखिए दस कम करिएगा तो चौदह आ जाएगा, क्या आ जाएगा, चौदह। तो अगला बार फिर जब चौदह में दो से गुना करिएगा तो चौदह दूनी अट्ठाईस में से दस गया तो अठारह आ जाएगा, सीरीज आपका पूरा हो जाएगा। क्या किया गया है, इस अंक में पहले अंक में दो से गुना करके दो कम, दो से गुना करके दो कम, दो से गुना करके चार कम, दो से गुना करके चार कम, दो से गुना कर करके दस कम, दो से गुना करके दस कम। तो देखिए सीरीज क्या है, दो गुना दो कम, दो गुना दो कम, दो गुना चार कम, दो गुना चार कम, दो गुना दस कम, दो गुना दस कम। तो इधर तो सब दो से गुना किया गया, लेकिन इधर दो का चार का दस का सीरीज है। तो जब सीरीज है तो आंसर क्या है, सही आंसर क्या होगा वहां पर, चौदह। चलिए आगे आ जाइए क्वेश्चन नंबर उनहत्तर से लेके इकहत्तर तक, उनहत्तर सत्तर इकहत्तर देखना है। कहता है निम्नलिखित सूचनाओं पर विचार करें और उन पर आधारित प्रश्नों के जवाब दें। सात छात्र हैं, सात छात्र हैं लिखे हुए एक कतार में अव्यवस्थित क्रम में खड़े हैं। पहला लाइन बोल रहा है सात का तो मान ले व्यक्ति हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात के व्यक्ति हैं, सात व्यक्ति। कहता है टी के बाएं से दूसरे और बाई के बाएं से पांचवें पर बाई खड़ा है, टी के दाएं से तीसरे, सब पढ़ लीजिए। दाएं सिरे पर बाई है, इसको बोलते हैं दायां सिरा और इसको बोलते हैं बायां सिरा। बायां हाथ देखिए बीच में अगर खड़ा तो बायां दायां, तो कहता है बायां सिरा पर कौन है, बाई है। और पहला पॉइंट में एक बात बोला है, टी के बाएं से दूसरे और बाई के बाएं से पांचवा, बाई के बाएं पहला दूसरा तीसरा चौथा पांचवा आई खड़ा है। कौन खड़ा है, आई। बाई के बाएं तरफ कौन है, पांचवा में आई खड़ा है। और कहता है टी के बाएं से दूसरे होना चाहिए, तो टी को अगर यहाँ बैठा देंगे तो टी के बाएं पहला दूसरा आई हो जाएगा कि नहीं, टी के बाएं दूसरे और बाई के बाएं पांचवें पर आई है, ठीक है। एस के दाएं से तीसरे ओर आर है, एस के दाएं, एस को अगर यहाँ बैठाइएगा तो एस के दाएं तीसरा, पहला दूसरा तीसरा आर है, तथा आर के तुरंत बाएं ओ है, आर के तुरंत बाएं कौन है, ओ है। तो बच कौन गया व्यक्ति, एच। एच का मान यहाँ बैठा दीजिए, तो एक सीरीज बैठ गया। कहता अधिकतम एक व्यक्ति के बीच खड़ा, अधिकतम का मतलब हुआ कि एक व्यक्ति जो है मेन बीच में जो व्यक्ति है वो किसके बीच में खड़ा है, तो एस और ओ, आंसर जाएगा क्या, एस और ओ या ओ और एस। बाएं सिरे पर कौन है, बाएं सिरे पर कौन है, एच। और इकहत्तर क्या है, कतार के बीच में जो व्यक्ति है उसके तुरंत बाएं दाएं कौन है, उसके तुरंत बाद दाईं ओर कौन है? तो जो बीच में वो टी नाम है उसके दाईं ओर तुरंत कौन है? ओ। आंसर क्या जाएगा? ओ। चलिए तीनों सवाल हो गया। देखिए सब सीरीज सेटिंग अरेंजमेंट का है, इसको अगर बैठा लिए तो आप तुरंत बैठ जाएगा सवाल। ये सब रीजनिंग का सीटिंग अरेंजमेंट से पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर बहत्तर, निम्नलिखित में से कौन सा एक पर्सनल कंप्यूटर में कंप्यूटिंग करता है? सीपीयू। सीपीयू का काम है उस चीज़ को पर्सनल कंप्यूटर में काम करना। तिहत्तर नंबर क्वेश्चन को आ जाइए। तिहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या कहता है? Sec square theta, sec square theta plus two tan theta into cot theta minus tan square theta. ठीक है, तो देखिए इसको लिख सकते हैं सेक स्क्वायर थीटा है, ये माइनस में है, हम इसको इधर लाते हैं तो हो जाएगा टेन स्क्वायर थीटा, और फिर प्लस में क्या लिखा हुआ है two tan theta into cot theta. यही चीज़ को खाली सजा दिए, सेक स्क्वायर थीटा खाली टेन को आगे ले आए, बाकी सब जैसे है वैसी लिखा हुआ है। देखिए sec square theta minus tan square theta वाला फार्मूला होता है वन, कितना होता है वन, फार्मूला याद रखिएगा। और two tan theta into cot theta बराबर ही वन होता है, तो दो गुने एक हो गया। तो देखिए तो दो एक कम दो और एक मिलके कितना आंसर तीन, इसके आंसर क्या होंगे तीन। चलिए क्वेश्चन नंबर हो गया तिहत्तर। चौहत्तर नंबर क्या है? शब्दों के चार जोड़े दिए गए हैं, तीन संबंधित और एक दूसरे मुद्दे पर भिन्न है, बताइए जोड़ा क्या है। Hydrogen sulphuric acid, sulphuric acid में हाइड्रोजन होता है। क्लोरीन सॉल्ट, सॉल्ट में क्लोरीन होता है। ऑक्सीजन में वाटर, वाटर में ऑक्सीजन होता है। हाइड्रोक्लोरिक एसिड में नाइट्रोजन नहीं, हाइड्रोक्लोरिक एसिड में नाइट्रोजन नहीं होता है। तो आंसर कौन जाएगा इसका? डी नंबर। चलिए क्वेश्चन नंबर आ रही है पचहत्तर, कौन सा भारत रत्न प्राप्त सम्मानित नहीं है? ए आर रहमान इसका आंसर है। देखिए लता मंगेशकर को भारत रत्न मिल चुका है, भीमसेन जोशी को और सुब्बालक्ष्मी को भी भारत रत्न मिल चुका है। ए आर रहमान सिंगर हैं, इनका नाम आया है लेकिन इनको भारत रत्न आज तक नहीं मिला है। देखिए क्वेश्चन नंबर छिहत्तर, क्वेश्चन नंबर छिहत्तर क्या कहता है? निम्नलिखित में से कौन सी एक गैस ग्रीन हाउस नहीं है? ग्रीन हाउस गैस बार बार सवाल आ रहा है तो इसको जरा समझ लीजिए कौन कौन गैस होता है। सबसे ज़्यादा सी ओ टू गैस जो है वो ग्रीन हाउस गैस में जिम्मेदार होता है, क्योंकि सी ओ टू ही उस गर्मी को जाने से रोकता है। तो सी ओ टू, दूसरे नंबर पर C H four methane gas, और उसके बाद फिर ले लीजिए सी एफ सी क्लोरोफ्लोरोकार्बन, और उसके बाद नाइट्रस ऑक्साइड, और उसके बाद ओजोन। इतना गैस जो होता है वो ग्रीन हाउस का प्रभाव डालता है। तो देखिए ऑप्शन क्या क्या है, ओजोन, ओजोन तो होता है ग्रीन हाउस गैस में, नाइट्रस ऑक्साइड, नाइट्रस ऑक्साइड भी होता है, जलवाष्प और हाइड्रोजन। हाइड्रोजन इसमें नहीं होता। अब कहिएगा भैया जलवाष्प जो है हाइड्रोजन इसमें नहीं होता है, हाइड्रोजन का काम नहीं है, जलवाष्प होता है। देखिए जब पृथ्वी के ऊपर जो सी ओ टू गैस का परत बन जाता है तो यहाँ पर बादल भी कभी-कभी जम जाता है, और बादल को ही हम क्या कहते हैं, जलवाष्प कहते हैं। तो जलवाष्प भी सी मतलब जो है ग्रीन हाउस गैस का कारक बनता है, याद रखना है। तो ये जलवाष्प भी आप लिख ही लीजिए, जल वाष्प, ये भी कारण बनता है। इतना जो है जो है सी ओ टू गैस के लिए, मतलब जो ग्रीन हाउस गैस है उसके लिए जिम्मेदार है, इस बात का ध्यान रखना है। परीक्षा में हमेशा सवाल पूछता है। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर, निम्नलिखित में से समानता मालूम करिए। समानता यानी सब में एक समान होना चाहिए। गिद्ध, पतंग, चमगादड़, उल्लू, वे सभी रात्रि में उड़ने वाले पक्षी हैं। पतंग पक्षी है, पतंग को आप अलग भी ले सकते हैं। ये सभी स्तनधारी हैं, ऐसा नहीं है, है ना, ये सभी उड़ सकते हैं, ये समानता है। पतंग भी उड़ सकता है, गिद्ध भी, चमगादड़ भी, उल्लू भी। तो आंसर सी इसके सटीक है सतहत्तर के। अठहत्तर, निम्नलिखित में सबसे न्यूनतम भिन्न भिन्न कौन है, यानी सबसे छोटा भिन्न। क्वेश्चन नंबर कितना है? अठहत्तर। सबसे छोटा भिन्न कितना है? छः बटा पाँच, चार बटा तीन, तीन बटा दो और पाँच बटा चार। ये कहता है चारों में सबसे छोटा भिन्न कौन है। भागा मारिए, देखिए इसको कर देते हैं तो पॉइंट मारेंगे तो बारह पच्चीस साठ, बारह पच्चीस साठ, यहाँ जीरो लगाते हैं, दशमलव लगाते हैं, सॉरी एक दशमलव पाँच एक पाँच तो लग जाएगा, तो साठ लगाइएगा तो बारह दशमलव साठ, वन पॉइंट टू के आसपास लगेगा। इसको लगाइएगा तो तीन एकम तीन लगेगा और फिर बन जाएगा दस, तो दस तिया तीस, वन पॉइंट थ्री हो जाएगा। इसको लगाए तो तीन दो एकम दो लग गया तो बचा कितना दस, दो पचे दस। इसको लगाइएगा तो पाँच चार एकम चार लग जाएगा, एक बचेगा दस, चार दूनी आठ, चार दूनी आठ, फिर दो बचा हुआ है, चार पच्चीस बीस, चार पच्चीस चार छक चौबीस, चार छक चौबीस, ये जा रहा है। और ये पाँच दस। सबसे छोटा इसमें कौन है? एक रुपया दो पैसा, एक एक रुपया बीस पैसा, एक रुपया छब्बीस पैसा, एक रुपया पचास पैसा, एक रुपया तीस पैसा, ऐसे पढ़ा जाता है पॉइंट को, और एक रुपया बीस पैसा। तो सबसे छोटा इसमें भिन्न कौन है? एक रुपया बीस पैसा वाला। कुछ नहीं करना है, भागा मार के चेक कर लेना है बाबू, भागा मारते समय थोड़ा ध्यान रखना है। चलिए अठहत्तर हो गया। क्वेश्चन नंबर आ जाइए उनासी पर। क्वेश्चन नंबर उनासी क्या कहता है सो देखिए, कहता है यदि ढाई किलो सब्जी का मूल्य एक सौ बीस रुपया है तो आधा किलो सब्जी का मूल्य कितना होगा। देखिए क्वेश्चन नंबर कितना है उनासी, सेवेंटी नाइन। ढाई किलो का मतलब क्या हुआ? ढाई किलो का मतलब हुआ दो किलो पाँच सौ ग्राम, तो इसको आप लिख सकते हैं टू पॉइंट फाइव के जी। ढाई के जी का मान कितना है एक सौ बीस रुपया, तो कहता है आधा के जी यानी पॉइंट फाइव के जी का मान कितना है, यही सवाल है, आधा के जी का मान कितना है। तो देखिए कर दीजिए एक सौ बीस बटा ढाई, एक के जी का दाम निकल गया, पॉइंट फाइव से गुना कर दीजिए। देखिए पॉइंट से पॉइंट क्या होगा कैंसिल, पाँच पचे पच्चीस, चौबीस पचे बीस से चौबीस रुपये प्रति के जी आंसर जाएगा, सॉरी चौबीस रुपये आधा किलो का दाम, जब अढ़ाई किलो का दाम एक सौ बीस रुपये है तो चलिए हो गया आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर अस्सी देखिए, क्वेश्चन नंबर अस्सी क्या कहता है, श्रेणी में गायब मालूम करें, यानी जो गायब है श्रेणी में उसको आपको बताना है कि वो कौन है। तो देखिए क्या क्या है, B C A F G E और खाली स्थान है एन ओ एम R S Q V W U, यही बताना है तो खाली स्थान वाला। तो देखिए दो छः चौदह अठारह बाईस, देखिए दो चार कितना होता है छः, छः चार कितना होता है दस, यहीं पर गायब है तो दस होता तो दस का मान कितना होता है जो जे, दस चार चौदह चार अठारह चार बाईस, सीरीज मिल रहा है। देखिए सब में चार जोड़ा गया है, सी का मान तीन होता है, तीन में सात चार जोड़ दिया, चार में सात जोड़ेंगे ग्यारह, ग्यारह मान किसका होता है ग्यारह के का। तो उसी तरह सब में चार चार जोड़ा गया, देखिए ग्यारह चार पंद्रह, पंद्रह चार उन्नीस, उन्नीस चार तेईस, सब इसमें भी जोड़ेंगे चार, ए का मान एक, ई का मान पाँच, यानी चार पाँच चार नौ, तो आई। देखिए जे के आई किस ऑप्शन में है, डी नंबर में आंसर हो गया। तो जे के आई किसका क्या है, सब में क्या किया गया है चार जोड़ जोड़ के सीरीज बढ़ाया गया है। इक्यासी नंबर है, पुष्पा ने दो दर्जन पेन चार सौ अस्सी रुपये में खरीदे। क्वेश्चन नंबर कितना इक्यासी, दो दर्जन पेन का मतलब कितना हुआ दो गुने बारह, यानी कितना पेन चौबीस पेन। एक दर्जन में अगर बारह पेन तो दो दर्जन में कितना पेन, बारह दूनी चौबीस पेन, और चौबीस पेन खरीदने में लग गया चार सौ अस्सी रुपया। चार पेन के पैकेट के हिसाब से, चार पेन सोचिए चौबीस पेन है टोटल, और चार पेन का एक पैकेट बनाएंगे तो चार से अगर भागा मारेंगे तो कै पैकेट बनेगा छः पैकेट। चार पेन का एक पैकेट तो छः पैकेट से चौबीस पेन हो जाएगा। चार पेन के पैकेट से सौ रुपये प्रति पैकेट, सौ रुपये प्रति पैकेट बेचेंगे तो कितना कमा लेंगे छः सौ रुपया। कहता लाभ प्रतिशत बताइए। सोचिए चार सौ अस्सी में खरीदे थे छः सौ में बेच रहे हैं तो लाभ नहीं कमाए, कितना ज़्यादा है एक सौ बीस ज़्यादा है, किससे ज़्यादा है चार सौ अस्सी से ज़्यादा था, गुने सौ, बारह चौक अड़तालीस, चार पच्चीस प्रतिशत, आंसर क्या हो जाएगा पच्चीस प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर इक्यासी हो गया। क्वेश्चन नंबर बिरासी पर आइए। क्वेश्चन नंबर बिरासी क्या कहता है कि किस वर्ष कैलाश सत्यार्थी और मलाला यूसुफजई को शांति का नोबेल पुरस्कार दिया गया है? तो 2014 में दिया गया था शांति का नोबेल पुरस्कार, और मलाला यूसुफजई जो है वो पाकिस्तान के हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तिरासी क्या है सो देखिए, कहता एक थैले में दो सफ़ेद गेंद है, दो कौन गेंद है सफ़ेद गेंद है, तीन काली गेंद है, चार लाल गेंद है और छह हरी गेंद है गेंद है। तो पहला विवरण में बता दिया कि ये सब ये सब है। दूसरा विवरण में बता रहा है थैले में से अव्यवस्थित रूप से दो गेंद का चयन किया गया।
दूसरा पॉइंट बोला कि इसमें से दो गेंद का चयन करना है। कौन गेंद का? दो गेंद का चयन करना है। पहला निष्कर्ष, काली गेंद के चयन होने की संभावना एक बटा पाँच है। पहले कुल गेंद गिनिए कितना है, छः चार दस तीन तेरह दो पंद्रह। तो कुल गेंद कितना है भाई? कुल गेंद हो गया पंद्रह गेंद है टोटल। अब सोचिए इसमें सवाल बोल दिया कि काली गेंद, तो काली गेंद कै गो है? देखिए तो तीन गो है, तो तीन बटा पंद्रह के संभावना बनेगा। तो तीन बटा पंद्रह को काटिएगा तो एक बटा पाँच के संभावना बनेगा। पहला पॉइंट सही है। काली गेंद, सवाल में बोला काली गेंद के चयन होने की संभावना एक बटा पंद्रह है। काली गेंद तीन गेंद है, कुल कितना गेंद? पंद्रह, तो तीन बटा पंद्रह होने का संभावना है, यानी एक बटा पाँच सही है। दूसरा क्या है भाई? कहता है लाल गेंद के चयन होने की संभावना छः बटा पाँच है। लाल गेंद कितना है? चार, चार बटा पंद्रह करेंगे, छः बटा पंद्रह नहीं होगा। दूसरा गलत है, पहला क्या था? सही था। चलिए इसके आंसर हो गए, पहला सही और दूसरा गलत है भाई। अगला क्वेश्चन है चौरासी नंबर, ऊंचाई पर उड़ते हुए विमान के केबिन के अंदर का दबाव बाहर की तुलना में अधिक हो जाता है। जो अंदर के लोग होते हैं बाहर का जो दबाव होता है, प्रेशर हवा का, उसके तुलना में अधिक होता है, बाहर की तुलना में अधिक हो जाता है अंदर में। कहता है क्वेश्चन नंबर पचासी, पचासी नंबर क्या है? राम ने शिव को तीन वर्ष के लिए छः हजार रुपया, कृष्णा को पाँच वर्ष के लिए आठ हजार रुपया साधारण ब्याज की दर पर दिया। दो व्यक्ति को, एक शिव को दे दिया पैसा और एक पैसा किसको दे दिया? कृष्णा को। कृष्णा को पैसा दिया। शिव को जो पैसा दिया गया वो तीन वर्ष के लिए पैसा दिया गया, कितना हजार रुपया? छः हजार रुपया। और इसको पाँच वर्ष के लिए पैसा दिया गया कृष्णा को, कितना हजार रुपया? आठ हजार रुपया, आठ हजार रुपया। और कहता है कि दिया गया उसे दोनों से कुल बावन, दोनों मिला के जो ब्याज आया, दोनों मिला के जो ब्याज आया वो कितना आया? बावन सौ बीस। तो कहता है ब्याज की दर बताइए। दर गायब है, दर दोनों जगह क्या है? गायब है। और साधारण ब्याज का सवाल है तो पी आर टी पढ़े थे ना, पी का मान छः हज़ार देल है, आर का मान आर है और टी का मान तीन है बटा सौ, पी आर टी बटा सौ, फिर प्लस पी का मान यहाँ पर आठ हज़ार है अभी, आर का मान गायब है, टी का मान पाँच वर्ष है बटा सौ, दोनों मिलके ब्याज कितना आना चाहिए? बावन सौ बीस। देखिए यहाँ तक हो गया। अब देखिए हम क्या करते हैं, सौ सौ का लघुत्तम सौ हो गया, सौ सौ का लघुत्तम सौ ले लिए तो छः तिया अठारह हजार आर हो गया, अठारह हजार आर प्लस आठ पचे चालीस हजार आर, चालीस हजार हो गया, आठ चालीस हजार आर बराबर कितना? बावन दो सौ बीस इतना है। क्रॉस गुना में इधर चल जाएगा तो हो जाएगा अट्ठारह हजार मिल करके कितना हो जाएगा? अंठावन हजार आर बराबर बावन दो सौ बीस दो शून्य और बढ़ गया, तो आर का वैल्यू निकालिएगा तो हो जाएगा बावन दो जीरो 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 बटा अंठावन ट्रिपल जीरो, तो तीन शून्य तीन शून्य कैंसिल, नौ दूनी अट्ठारह, नौ मरते कैंसिल, यानी नौ प्रतिशत क्या हो गया आंसर। तो इसके आंसर क्या होंगे, नौ प्रतिशत। चलिए हो गया, आगे बढ़ते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर पचासी के बाद क्वेश्चन नंबर छियासी। क्वेश्चन नंबर छियासी क्या कहता है सो देखिए, एक से सौ तक गिनती में पाँच अंक कितनी बार आता है, पाँच अंक कितनी बार, ठीक है। तो एक से सौ तक गिनती चाहिए और पाँच अंक कितना, पाँच से भागा मार के देखेंगे बीस बार आएगा, आंसर कितना हो जाएगा बीस बार। चलिए क्वेश्चन नंबर पचासी के बाद क्वेश्चन छियासी हो गया। सतासी देखिए, सामान्यतः निम्नलिखित में से कौन सा कैंसर का कारण नहीं है? प्रावर पर्यावरणीय कारण, प्रावर पर्यावरण के कारण होता है कैंसर, अनुवांशिक उत्पत्तिवर्धन उत्पर परिवर्तन उत्परिवर्तन के कारण भी होता है, अनुवांशिक संशोधन इसके कारण भी कैंसर होता है, ट्रांसमिशन, ट्रांसमिशन कोई भी चीज़ हेर फेर शरीर का अंग पुर्जा बदलने में उसमें कैंसर होने की संभावना नहीं होती है। तो आंसर क्या होगा सतासी, सतासी का क्या जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर अट्ठासी देखिए, अट्ठासी क्या कहता है क्वेश्चन नंबर कि एक अठारह फीट ऊंचा बिजली का खंभा, मान लेते हैं अठारह फीट ऊंचा है, अठारह फीट ऊंचा है बिजली का खंभा, ठीक है। छः फीट ऊंचे पेड़ की लंबाई, मान लेते हैं ये पेड़ है जिसकी लंबाई कितना है, छः फीट है। पेड़ की परछाई मान लेते हैं जमीन है, धरातल है, ठीक है, ये धरातल है आपका, जमीन है, और इस पर एक इमारत है खड़ा, बिजली का खंभा है और एक पेड़ खड़ा है, छः फीट का पेड़ है और अठारह फीट का बिजली का खंभा है। छः फीट ऊंचे पेड़ की परछाई से मान लेते हैं पेड़ की परछाई यहाँ तक बन रहा होगा, ठीक है, और इसका परछाई यहाँ तक बन रहा होगा, मान लेते हैं छः फीट ऊंचे पेड़ की परछाई दस फीट की दूरी पर स्थित है। तो यहाँ से यहाँ तक दूरी नहीं दिया हुआ है तो हम एक्स मान लेते हैं। तो कहता है यहाँ से लेके यहाँ तक दस मीटर का दूरी है, तो टोटल अगर दस में से एक्स में से दस घटा देंगे तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक का दूरी बच जाएगा, ठीक है। और यहाँ से यहाँ तक दूरी कितना है, दस है। तो कहता है पेड़ की परछाई की लंबाई कितनी होगी, पेड़ की परछाई की लंबाई ज्ञात करना है, यानी यहाँ से यहाँ तक का दूरी ज्ञात करना है। तो देखिए यहाँ पर थीटा का मान दिया हुआ नहीं है तो नब्बे डिग्री थीटा का मान काम करेगा। तो लगाएंगे टेन नब्बे डिग्री, टेन नब्बे डिग्री बराबर, ठीक है, तो टेन नब्बे डिग्री बराबर हो जाएगा लंब बटा आधार, लंब बटा आधार अठारह बटा एक्स, और उसके बाद इधर पट्टी लगाएंगे टेन नब्बे, टेन नब्बे डिग्री बराबर आधार बटा लंब बटा आधार, लंब छः और आधार कितना एक्स माइनस दस। फिर से यहाँ पर भी नब्बे डिग्री और यहाँ पर भी नब्बे डिग्री लगा दिए टेन नब्बे का मान, टेन नब्बे बराबर लंब बटा आधार, आधार एक्स पूरा यहाँ से यहाँ तक मान लिए और यहाँ पर लंब बटा छः और आधार कितना एक्स माइनस दस हो गया। तो दोनों देखिए ये दोनों बराबर है, ये दोनों जब बराबर है तो ये दोनों भी बराबर होगा, यानी अठारह बटा एक्स बराबर छः बटा एक्स माइनस कितना दस, छोतिया कितना अठारह, तीन इधर कट गया तो क्रॉस गुना में जाएगा तो हो जाएगा एक्स बराबर थ्री एक्स माइनस दस तिया कितना तीस, इधर लाएंगे इसको उधर ले आएंगे तो जाएगा टू एक्स बराबर तीस, तो एक्स का मान कितना पंद्रह, एक्स आप माने थे यहाँ, एक्स का मान कितना आ गया पंद्रह, तो पंद्रह में से दस तो यहाँ से यहाँ तक यही है तो दस घटा देंगे तो इसका मान कितना आएगा पाँच। फिर से एक्स का मान पंद्रह आ गया, पंद्रह में से अगर दस घटा दी तो कितना मान आ जाएगा पाँच। यही आपसे सवाल पूछा था परछाई कितना बनेगा तो पाँच फीट। चलिए मिटा देते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठासी के बाद क्वेश्चन नंबर नवासी देखिए। नवासी नंबर क्या कहता है कि एक आकृति बनी हुई, नवासी नंबर में एक आकृति बनी हुई है। किस तरह से आकृति, इस तरह के आकृति बना हुआ है, ठीक है। देख लीजिए आकृति हम बना देने की कोशिश कर रहे हैं। इस तरह की एक आकृति बनी हुई है जहाँ पर यहाँ पर का मान दिल है पचहत्तर डिग्री और यहाँ पर का मान दिल है चालीस डिग्री, और आपसे पूछ दिया यहाँ का मान बताइए ए का। तो देखिए शीर्षाभिमुख कोण एक होता है, शीर्षाभिमुख कोण में जो कोण इसका मान होता है वो कोण इसका होता है। तो अगर ई चालीस है तो ई भी कितना होगा चालीस, अगर ई एक्स होगा तो ई भी एक्स होता है। शीर्षाभिमुख कोण में दोनों बराबर होता है तो ई चालीस तो ई भी चालीस हो गया और ई पचहत्तर तो ई भी पचहत्तर हो गया। और त्रिभुज में तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी डिग्री होता है, तो ये पचहत्तर और चालीस जोड़ देंगे, पहले पचहत्तर और चालीस जोड़ के देखिए तो हो जाएगा पाँच सात चार ग्यारह, एक सौ पंद्रह डिग्री, यानी ये दोनों मिला के एक सौ पंद्रह डिग्री आ गया। तो बाकी जो बचेगा इस कोण का मान आएगा, तो एक सौ अस्सी डिग्री होता है टोटल, और उसमें एक सौ पंद्रह यही दो जोड़ने पर आ गया, तो बचा कितना पैंसठ डिग्री। तो अगर यहाँ से यहाँ तक का मान पैंसठ डिग्री है तो एक सीधी रेखा पर एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बनता है। तो ये पैंसठ है तो एक सौ अस्सी में पैंसठ घटाइए, एक सौ अस्सी डिग्री माइनस पैंसठ करेंगे तो बच जाएगा कितना एक सौ पंद्रह डिग्री। आंसर कितना आएगा एक सौ पंद्रह डिग्री। आंसर देख लीजिए ऑप्शन नंबर डी पर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नब्बे क्या कहता है, भारत के उनहत्तरवें राष्ट्रीय दिवस समारोह के अवसर पर मुख्य अतिथि कौन थे। देखिए उनहत अभी जो वर्तमान में 2020 में जो स्वतंत्रता दिवस मनाया गया वो चौहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस था। तो सोचिए उनहत्तरवां कब होगा, 2015 में, ठीक है। तो पाँच साल पीछे जाएंगे तो 2015 में, तो 2015 में जो है उनहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस हुआ था और उस समय अमेरिका के राष्ट्रपति बराक ओबामा भारत आए थे। तो आंसर क्या जाएगा, संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति उस समय कौन थे, बराक ओबामा।
भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी कौन है? इक्यानवे नंबर। भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी गोदावरी है, जिसे दक्षिण भारत का गंगा कहा जाता है, याद रखिएगा। और भारत की सबसे लंबी नदी कौन है? गंगा। और दूसरी सबसे लंबी नदी कौन है? गोदावरी, जिसे दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है। बानवे नंबर नाइन्टी टू, एक सौ तीनवें भारतीय वार्षिक विज्ञान कांग्रेस का आयोजन कहाँ किया गया था? मैसूर में। एक सौ तीनवें भारतीय राष्ट्रीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन मैसूर में हुआ था, ये 2015 में की करंट अफेयर से है। कहता है निम्नलिखित में से कौन सा एक असत्य है? मैनग्रोव जैव विविधता को बनाए रखता है। असत्य का मतलब गलत है। तो मैनग्रोव क्या है पहले ये समझ लीजिए। मैनग्रोव क्या होता है? समुद्र के किनारे एक प्रकार का पौधा होता है जो समुद्र या फिर नदियों के किनारे बना होता है। तो इसमें ऑप्शन क्या है? मैनग्रोव जैव विविधता को बनाए रखता है। जैव विविधता का मतलब है मानव क्रियाकलापों को चलाए रखता है। मैंग्रोव, मैनग्रोव आम, आम प्रदान करता है, ये गलत है। मैनग्रोव, मैनग्रोव वन, वन, वन से जो मैनग्रोव वन है या वृक्ष है उससे आम नहीं प्राप्त होता, ये गलत है। मैनग्रोव बाढ़ को रोकता है, बिल्कुल समुद्र के किनारे होता है तो बाढ़ को रोकता है। और शहरीकरण के कारण मैनग्रोव नष्ट हो रहा है, बिल्कुल जब शहरीकरण लग रहा है तो वहाँ पर समुद्र के किनारे भी बहुत सारे घर वगैरह बन रहे हैं जिसके कारण ये नष्ट हो रहा है। तो आंसर इसमें बी नंबर है, यहाँ आम जो लगाए जाने का काम है। चलिए अगला जो है ग्राफ, उस ग्राफ को समझ लीजिए। देखिए चौरानवे से छियानवे नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, चौरानवे से छियानवे को समझ लीजिए। चौरानवे से छियानवे क्या है? एक बनाया हुआ है चौखुट घर है, एक वृत्त बनाया हुआ है, ठीक है, और एक चतुर्भुज बनाया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा है पाँच, यहाँ पर लिखा है दो, यहाँ पर लिखा है तीन, यहाँ पर लिखा है पंद्रह, यहाँ पर लिखा है बीस, यहाँ पर लिखा है दस, यहाँ पर लिखा है दो, तीन हो गया, यहाँ पर लिखा है बारह, यहाँ पर लिखा है चौदह, यहाँ पर लिखा है पाँच, यहाँ पर लिखा है ग्यारह, यहाँ पर लिखा है तेरह, यहाँ पर लिखा है पाँच, यहाँ पर लिखा है चार। सबका ग्राफ लिख दिए। तो कहता है त्रिभुज जो है वो ट्रेन अथी टेनिस प्लेयर को दर्शाता है। देखिए साइड में कॉर्नर में बना हुआ है, त्रिभुज जो है वो टेनिस प्लेयर को दर्शाता है, टेनिस प्लेयर को याद रखना है। और जो वर्ग वाला है वो हॉकी प्लेयर को दर्शाता है। ये किसको दर्शाता है? हॉकी प्लेयर को। और जो वृत्त वाला है वो चेस के खिलाड़ी को दर्शाता है, चेस के जो खिलाड़ी हैं उसको दर्शाता है। देखिए अब सबसे पहला सवाल, वे खिलाड़ी जो शतरंज और टेनिस दोनों खेलते हैं, शतरंज और टेनिस, तो सबसे पहले एगो पकड़िए, पहले वृत्त वाला ये शतरंज, उसके बाद आई टेनिस। तो त्रिभुज के जो अंदर हैं वही काम सिर्फ करेगा शतरंज और त्रिभुज, और ये भी बाहर लाना है बस तीन गो, एक दो तीन गो, यही तीनों है, ग्यारह दस और चौदह।
कहता है तुलना में शतरंज खेलने वाले खिलाड़ी कहता खेलते हैं, उनकी तुलना में शतरंज नहीं खेलने वाले, शतरंज नहीं खेलने वाले यानी चेस नहीं खेलने वाले, तो चेस नहीं खेलने वाले यानी वृत्त को हटा दीजिए, तो कौन कौन बच जाएगा, बीस, पाँच पच्चीस, पाँच तीस और तीस और पाँच पैंतीस, पैंतीस गो है, पैंतीस गो, ठीक है। और इधर जोड़ के देखिए, कहता है कि बताइए कितनी अधिक है, तो ग्यारह ग्यारह चौदह पंद्रह दस पैंतीस, दोनों बराबर हो गया। फिर से एक बार सवाल, वे खिलाड़ी जो शतरंज और टेनिस दोनों खेलते हैं, शतरंज और टेनिस, तो शतरंज का मतलब चेस हुआ, तो चेस वाला पहले पूरा गिनेंगे तो हो गया वृत्त पूरा, तो वृत्त उसके बाद बोलता है सवाल में शतरंज और टेनिस दोनों है, तो टेनिस में आ जाइए तो टेनिस हो गया त्रिभुज, तो वृत्त के बाहर अब छोड़ दीजिए, खाली टेनिस में गिनिए, तो टेनिस में देखिए तीन गो है, ग्यारह दस चौदह यह है, ये पंद्रह जो है वो टेनिस के अंदर नहीं है, चार जो है वो टेनिस के अंदर नहीं है, ये सब टेनिस के अंदर नहीं है, भले चेस के अंदर है लेकिन टेनिस के अंदर नहीं है, तो दोनों तीनों को जोड़े तो कितना आ गया पैंतीस। और कहता है कि उसके बाद कहता है उसकी तुलना शतरंज नहीं खेलने वाले, तो शतरंज नहीं खेलेगा तो उसकी तुलना किससे होगा, खेलने वाले, शतरंज नहीं खेलने वाले खिलाड़ी उसकी कितनी अधिक है, तो शतरंज नहीं खेलेगा तो फिर आगे ले जाइए, हॉकी और टेनिस में जाएगा, हॉकी बीस हो गया, पाँच पच्चीस हो गया टेनिस, फिर यहाँ पर पच्चीस के बाद आगे बढ़ जाइए पाँच तीस तीस पाँच, और यहाँ पर हो गया कितना तीस पाँच, तीस पाँच यहाँ पर हो गया पैंतीस, तो पैंतीस पैंतीस क्या हुआ, दोनों आपस में इक्वल हो गया, तो पहला का आंसर हो गया, दोनों एक समान है। पंचानवे के बाद क्वेश्चन नंबर छियानवे, हॉकी के खिलाड़ियों का शतरंज के खिलाड़ी से कितना अनुपात है। हॉकी के खिलाड़ी, तो हॉकी ये वाला है, हॉकी का खिलाड़ी जोड़ दीजिए बीस पंद्रह दस दो तीन इस तरह से, तो बीस और दस तीस और पंद्रह पैंतालीस, पैंतालीस और पाँच पचास और पाँच पचपन, जितना भी वर्ग के अंदर था सबको जोड़ लिए तो हो गया हॉकी का। कहता हॉकी खिलाड़ी के साथ शतरंज के खिलाड़ी, तो शतरंज वाला वृत्त वाला, तो चेस जितना वृत्त वाला है सबको जोड़िए, तो देखिए वृत्त वाला जोड़ रहे हैं तेरह दो पंद्रह, पंद्रह पंद्रह तीस, तीस और पंद्रह पैंतालीस, पैंतालीस और पंद्रह साठ, दस सत्तर, सत्तर और चौदह, सत्तर और चौदह, चौदह के बाद यहाँ पर छः भी है, तो चौदह छः बीस यानी नब्बे, चौदह छः बीस यानी नब्बे, तो कितना अनुपात है पचपन नब्बे का, तो पचपन नब्बे का अनुपात कीजिए तो कितना आ जाएगा ग्यारह पच्चीस पचपन पाँच से और अठारह पच्चीस नब्बे, अठारह ग्यारह अनुपात कितना अठारह। फिर से समझ लीजिए एक बार, हॉकी में खिलाड़ियों का शतरंज के खिलाड़ियों उसका अनुपात है, तो हॉकी वाला सब जोड़ लिए, हॉकी वाला सब वर्ग वाला, तो जोड़े तो कितना आ गया पचपन। अब बोला शतरंज वाला, शतरंज यानी जितना वृत्त के अंदर है सबको जोड़ लिए, सबको चौदह दस ये सबको जोड़े तो कितना आ गया नब्बे, दोनों का क्या कर दिया अनुपात कर दिए। अगला है कि वे टेनिस खिलाड़ी जो हॉकी के खिलाड़ी नहीं है उनकी संख्या कितनी है। वे टेनिस खिलाड़ी, टेनिस खिलाड़ी वाला आ गया त्रिभुज वाला, जो हॉकी के खिलाड़ी नहीं है तो हॉकी वाला कौन है, ये वाला, ये खत्म हो गया, तो बच गया कौन ग्यारह बच गया, उसकी संख्या कितनी है? देखिए ग्यारह पाँच, ये भी पाँच गिनती होगा, तो ग्यारह पाँच कितना, सोलह, सोलह और चौदह, तीस, पाँच पैंतीस, कितना आंसर होगा? पैंतीस। खाली वर्ग वाला छोड़ देना है, जो वर्ग के अंदर है, बाकी सब गिनती होगा। ये चारों को गिनती करेंगे क्योंकि दोनों चारों वर्ग के अंदर नहीं है, तो आंसर कितना चल जाएगा? पैंतीस। ठीक है, ध्यान से देखिएगा बन जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर छियानवे हो गया। क्वेश्चन नंबर संतानवे क्या कहता है? ओलंपिक में बैडमिंटन पदक जीतने वाला पहला भारतीय कौन था? साइना नेहवाल। ओलंपिक में सबसे पहले बैडमिंटन में पदक जीतने वाले यही थे, साइना नेहवाल। अंठानवे नंबर है, काउंटर के कतार में करण का क्रमांक बारहवां है। काउंटर के क्रमांक में करण का क्रमांक कैमा है? बारह। नाइन्टी एट नंबर क्वेश्चन देखिए, काउंटर एक मान लीजिए कतार है, इस काउंटर से काउंटर यहाँ पर मान लीजिए लगा हुआ है, काउंटर से कतार में करण का क्रमांक बारहवां है। यहाँ से गिनते गए तो कैमा स्थान पर करण आया, बारहवां स्थान पर करण, तो इसका मतलब ग्यारह बच्चा और उसके आगे है। करण और सुनील के बीच में पांच व्यक्ति हैं, कतार में सुनील का कौन सा क्रमांक है? देखिए करण और सुनील के बीच में पांच व्यक्ति हैं, मान लेते हैं सुनील अगर इधर हुआ तो पांच व्यक्ति होगा, ये मान लेते हैं सुनील है। कहता है करण या वो सुनील के बीच में पांच व्यक्ति हैं, एक दो तीन चार पाँच, पांच व्यक्ति ले लिए। कहता है काउंटर से कतार में करण का क्रमांक बारहवां है, ठीक है, करण वो सुनील के बीच में पांच व्यक्ति है, कतार में सुनील का कौन सा क्रमांक है? सुनील का, तो बारह के बाद तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह, सुनील का क्या स्थान हो गया? अठारह स्थान, आंसर चल जाएगा अठारह। चलिए ठीक है, क्वेश्चन नंबर आ जाइए निन्यानवे पर। निन्यानवे नंबर क्वेश्चन क्या कहता है? कार बी कार ए से दुगनी रफ्तार से दौड़ सकती है। कार ए है और बी है, ठीक है, कार बी जो है कार ए से दुगना, कार ए से दुगना का मतलब है अगर ये एक है तो ये कितना है? दो है, मतलब इससे दुगना रफ्तार से बी दौड़ती है। यदि कार ए दो घंटे में पचास किलोमीटर, कार ए जो है वो दो घंटा में दौड़ता है पचास किलोमीटर, तो एक घंटा में कितना दौड़ेगा? पच्चीस किलोमीटर। तो इसका मतलब पच्चीस किलोमीटर पर आवर, पर आवर का मतलब एक घंटा में, तो ए का चाल है पच्चीस किलोमीटर, तो ए का चाल अगर पच्चीस है तो इसका चाल कितना होगा? पचास। तो कहता है बी की रफ्तार कितनी होगी? पचास है। देखिए इसमें ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है पचास, तो इसको देख लीजिएगा, सुधार कर लीजिएगा, देखिएगा कहीं गलती होगा आंसर में या पीछे बनाया हुआ गलत इसका है, तो आंसर क्या होगा? पचास किलोमीटर पर आवर। चलिए हो गया क्वेश्चन नंबर निन्यानवे के बाद सौ नंबर।
कहता है ऑस्टियोपोरोसिस, ऑस्टियोपोरोसिस किस रोग से संबंधित है? हड्डी से। देखिए ऑस्टियो जैसी आ गया तो उसी समय समझ आइए कि हड्डी संबंधित है, तो ऑस्टियोपोरोसिस किससे संबंधित है? हड्डी से। तो आज हम एक से लेके सौ नंबर तक क्वेश्चन को देखे हैं। अगले सेट में फिर हम सेट नंबर सात पर चर्चा करेंगे और देखेंगे कि किस तरह का सवाल पूछा गया है। देखिए आज का सवाल जो भी जिस तरह से आपको बताया गया है उसे कोशिश कीजिए कि कवर करें। साथ ही पिछले जो भी सेट बताए गए हैं, जैसे एक से छः तक बताया गया, तो उसे भी कोशिश करें कि कवर कर लें। तो ठीक है, तो मिलते हैं अब अगले वीडियो में हम सेट नंबर सात के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।